नमस्कार, आप देख रहे हैं N20 Live, मैं आर रोय, अब सभी दर्सकों का एक बर फिर सवागत करता हूँ, जिसा कि N20 Live की टीम आज दो माह से विकास की खोज में निकली हुई है, और विकास की खोज के करम में आज हम पहुँचे हैं सिवान सदर के पंचायत में, और पचलखी प मुखिया और वर्तमान वाड़ लोग का भी लिपोर्ट दिखाया गया था, तो खेर अब तो चुनाव काफी न दीक है, चुनाव आयोग द्वरा, चुनाव की घोशना भी कर दी गई है, और 29 सितंबर को सिवान सदर का चुनाव संपन कराया जागा, उसी में पचलखी आम से जाने जाते हैं अपने पंचायत में, और कई वर्सों से यह जनता के बीच में, तो विश्व कर्मा जी जिसे बताइए कि अब देखा जागा चुनाव काफी नजदीक है, जतना भी परत्यासी लोग है, सबका दोरत तेज हो चुका है, वो डो टू डो जा रहे हैं, ल जनता का सोच अगर मेरे प्रती बनता है, तो हम मैदान में आईगें, जनता की उपर डिपेंड करता है, लोग तंत्रे में सच बात है, लोग तंत्रे में जनता ही भगवान होती है, वो जो चाहेगी वही होता है, तो यानि आपका भी का नाम एक आप जनता के हिसाफ सही चल जनता जिस सोच से हमको लाती है उसके सुच के नुसार हमको उसके विकास उसकी शेवा के लिए खारा उतरना है पूरे पंचायत के जंता से जुड़े हुए हैं कि अपर था उसका फाइदा आपको इस वार चुनाव में मिलेगा तो हमारे चैनल का माध्यम से अपने पंचायत की जो जनता है उनसे क्या अपिल करना चाहते हैं? हम जनता से यह अपिल करना चाहते हैं कि जनता जो भी हो यह चुनाओ वे काम के प्रती अपने शेवा के प्रती यह रुजहान को चुने और जो प्रतियासी इस काम के लाइक उसको नजर में आवें और उसकी सेवा कर सकें उसके हमेशा कंधा से कंधा मिला के चल सकें अगर इस पता रहा हुए लेकिन अबी बयात्माप संमझते हैं पढ़ाइ के जबला ही हो तो क्या आपको लग रहा है कि इस बार की जो चुनाव होगा वहां के जो पढ़ी लिखी जनता है पढ़ी लिखी के इंडेट को ही वोट देगी यह जनता पर डिपेंट करता है बहुत लेने वाला से बहुत देने वाला चला गई वह जनता आज के दिट में उत्रा बुर्बक जैसा रुज़ान आ जैसा रुजान आ रहा है उशा हमारी मैसुभी घो तूमुorie जनता से यही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप हर बिर के बारी मनें हर समय के चुनाव जो पीछे चुनाव हुआ वह चुनाव को जाद, पात, पाटी, पववा से उठकर जो विकास करने वाले जो काम करने वाले उसका परतिष्टा करने वाले लोग हो आप उनको चुने जैसा है कि हमारे साथ मौझूद थे अभी पचलखी पंचायत के एक सुयोग्य करमट और सिक्षित मुखिया परतियासी विश्व कर्मा यादो जी, इनका साप का नाम है कि आज की जनता समझदार हो चुकी है, सिक्षित हो चुकी है और जाती मजहब धरम के नाम पे चुना भोड़ देकर इस पंचायत का मुखिया बनाएगी और इनका ये भी कहनाम है कि मैं बिगत कई वर्सों से अपने पंचायत के हर जंता से जुड़ा हुआ हूँ और हर दुख सुख में मैं उसका सामिर रहता हूँ, हलाकि ये भूत पुरों BDC भी रह चुके हैं, और BDC के ना पद्ध पर ये रहे हैं, उसका फायदा इस बार इनके मुखिया के चुनाव में साफ दिखाई दे रहा है, और जनता का भी फीड़बेक इनके साथ बहुत ज़्यादा है, और जनता का भी कहना में कि चुनाव में अगर आते हैं, तो मानम लोग खुल के उनके साथ पद्ध पर ये कायम थें, उस समय जो पंचायद के विकास किये, ये सब को पाता है, ये जनता भली भाती परची थे, और प्रखंड के दोरा इनको पुरसकार भी दिया गया थे, एक लाग के चेक से नवाजा भी गया था, बिहार सरकार दोरा, उसमें भी नहीं के लिस्ट म हैं, जो कारे करने की सैली है, उस से जनता भली भाती परचीत है, किसी परचे के महताज नहीं है, विस्व कर्मा यादो जी, और इस पर ये जनता के भविश्य के लिए, बच्चों के भविश्य के लिए चुनाव लड़ने जा रहे हैं, और जनता का इनको पूर सपोर्ट भ भी होगा और विकास भी होगा आप ऐसे ही खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए